नमस्कार, आप देख रहे हैं Gitansh TV. प्रस्तुत है समाचार। डंडई डंडई धुरकी सीमावर्ती क्षेत्र के पनघटवा डैम पर पिकनिक को लेकर पर्यटकों व सैलानियों का आना जाना हुआ शुरू। पनघटवा डैम में नौका विहार का आनंद उठाते स्कूली बच्चे, प्रधानाध्यापक बिंदु कुमार। डंडई और धुरकी प्रखंड के सीमावर्ती क्षेत्र स्थित पनघटवा डैम पर नए साल के दो दिन पूर्व से ही पिकनिक मनाने वाले पर्यटक को और सैलानियों का आना जाना शुरू हो गया है। शुक्रवार को पनघटवा डैम पर कई स्कूल परिवार और दूर दराज से आए हुए पर्यटकों को देखा गया। लोग बड़े ही उत्साह के साथ वनभोज कार्यक्रम किए और नौका विहार का खूब आनंद लिया। वहीं खूबसूरत वादियों का खूबसूरतियों को लोगों के द्वारा अपनी तस्वीरें मोबाइल में कैद करते दिखाई दिए। मौके पर पिकनिक का आयोजन कर रहे डंडई पैराडाइज पब्लिक स्कूल के शिक्षक शिक्षिकाओं ने बताया कि नववर्ष को लेकर हम लोग अपने स्कूल परिवार के साथ यहां वनभोज कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं। बताएं कि समय समय पर छात्र छात्राओं को पर्यटन स्थलों का भ्रमण कराना और वन भोजन कार्यक्रम से करने से बच्चों को व्यवहारिक ज्ञान साथ साथ पर्यावरण को समझने का अवसर मिलता है। उक्त विद्यालय के प्राचार्य बिंदु कुमार रवि ने बताया कि पर्यटन स्थल एक खुली किताब है, जहां पर छात्रों को भौगोलिक व दिशाओं के ज्ञान प्राप्त होता है। छात्रों को समय समय पर शैक्षणिक भ्रमण कराना चाहिए ताकि बच्चों को प्राकृतिक घटनाओं को जानने के साथ साथ शिक्षण में भी रुचि की भावना का विकास हो सके। वहीं राहुल कुमार ने बताया कि डैम काफी गहरा होने के कारण सालों भर इसमें पानी जमा रहता है। पनघटवा में पर्यटक लोग एक छोर से दूसरे छोर आने जाने के लिए नाव से नौका विहार का भी खूब आनंद उठाते हैं। पर्यटन विभाग की ओर से डैम के समीप दो चार शेड का निर्माण कराया गया और साथ ही डैम में पानी सप्लाई के लिए आकर्षक टंकी बनाई जा रही है, जिस कारण डैम की सुंदरता में चार चांद लग गए हैं। आपको बता दें कि गढ़वा जिला मुख्यालय से पैंतीस किलोमीटर दूर प्रकृति की गोद में बसा हुआ पनघटवा डैम पिकनिक के लिए सबसे उचित स्थान है। यहाँ की प्राकृतिक वादियाँ लोगों को खूब आकर्षित करती हैं। नववर्ष के आगमन पर यहाँ पहुंचकर मनोरम दृश्य का आनंद उठाते हैं। धन्यवाद। Taiba hospital, doctor Yasin health care, Madrasa road, bus stand के पास, गढ़वा। स्त्री एवं प्रसूति रोग संबंधित सेवा एवं सुविधाएं, A N C, normal delivery एवं सिजेरियन, बांझपन परामर्श एवं उपचार। विशेष जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें।